अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं ज़ुलेखा अरफत Zulekha's किचन डॉट कॉम से। चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ shadiyo wala चिकन चीज़ शाही रोल। ये स्पेशली मेरे सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट पे मैं बना रही हूँ। स्पेशली मैं एक नाम ज़रूर लूँगी, अल्फिया मेमन। उन्होंने बहुत रिक्वेस्ट किया और हमारे कमेंट सेक्शन में यूट्यूब चैनल के उन्होंने बार बार कमेंट किया है, तो स्पेशली ये मेरे सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट पे। पर सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बराबर में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। ये 250 ग्राम चिकन कीमा है, धोया हुआ है, 2-3 पानी से अच्छे से नितारा हुआ है। वैसे ये बहुत मोटा वाला कीमा है और बारीक नहीं है, तो मैं क्या कर रही हूँ, डायरेक्टली इसे धोने के बाद, नितारने के बाद ये जार के अंदर डाल देती हूँ, मिक्सर जार के अंदर। अब डाल दीजिए नमक स्वाद अनुसार, एक छोटा चाय का चम्मच भुना हुआ पिसा हुआ जीरा, एक छोटा चाय का चम्मच तंदूरी मसाला, एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला और एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर। 3 से 4 हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालें। आधा या एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक साबुत लाल सूखी मिर्ची, 2 छोटी चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टेबलस्पून भरकर मक्खन डाल दीजिए या फिर आप थोड़ा तेल डाल दीजिए, चलेगा। अब बंद कर दीजिए इसे और बहुत अच्छे से बारीक पीस लीजिए। वैसे 250 ग्राम चिकन के अंदर आप 7 से 8 शाही रोल्स बना सकते हैं। अब इसे एक बड़े से बर्तन में निकाल लीजिए और पूरी तरीके से निकाल लीजिएगा, कुछ भी ना रहे हमारे जो मिक्सर जार के बाउल के अंदर। थोड़ा सा मैं तेल और डाल रही हूँ 1 टेबलस्पून जितना, और थोड़ा सा कोतमीर और पुदीना बारीक काट कर डाल देती हूँ। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए इन्हें। ये चिकन है हमने जो पीस के रखी थी, थोड़ा सा मैंने तेल लिया है यहाँ। ये कुछ स्लाइसेस हैं चीज़ के, ये है बटर क्रम और ये है एक अंडा फेंट के लिया है मैंने। अब एक प्लास्टिक लीजिए इस तरीके से, या फिर बटर पेपर भी ले सकते हैं। मेरे पास बटर पेपर नहीं है तो मैं प्लास्टिक ले रही हूँ। उसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाइए इस तरीके से। मीडियम साइज़ चिकन का एक बॉल लीजिए, बहुत भी छोटा नहीं और बहुत भी बड़ा नहीं, लेमन साइज़ नहीं चाहिए। अच्छा, बीच में रखिए इसके टिश्यू के। अब उसे इस तरीके से आप प्रेस करते जाएंगे, अपने आप फैलता जाएगा। अच्छा खासा फैला लीजिए। अब उसके ऊपर ये चीज़ का स्लाइस रख दीजिए। आप चाहें तो खुरची हुई चीज़ भी डाल सकते हैं। अब प्लास्टिक को एक साइड से मोड़िए इस तरीके से, अब दूसरी साइड से भी प्लास्टिक को मोड़िए तो इस तरीके से ये आ जाएगा। अब आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की साइड से ये प्लास्टिक को मोड़ते जाइए और ऐसा रोल हो जाएगा, ये आप देख सकते हैं। अब प्लास्टिक हटा के हाथों की मदद से थोड़ा सा अपने हाथ से लाइटली हाथों से इस तरीके से आप रोल कर दीजिए, सो that नीचे का जो है वो एक में मर्ज हो जाए। और ये जो अंडे के अंदर अच्छे से रोल कर दीजिए। और अब मैं डालती हूँ ब्रेड क्रम के अंदर, और ब्रेड के अंदर भी चाहे तो ब्रेड क्रम में आप रोल कर सकते हैं इस तरीके से, और साइड साइड्स में लगाते जाइए। बहुत अच्छे से इसे कोट कर लीजिए इवनली सब जगह से। और ये देखिए हमारा एक रेडी हो गया शाही चिकन रोल।
इसी तरीके से सारे बना लीजिए। एक मीडियम साइज्ड बॉल लीजिए चिकन का, बीच में डालिए प्लास्टिक के, इस तरीके से चपटा कीजिए, बीच में चीज़ डालिए। साइड से अगर आपको लगे बहुत ज़्यादा फैला हुआ हो गया तो काट भी सकते हैं आप, कोई बात नहीं, बेशक। बीच में चीज़ डाल दीजिए, काटने के बाद साइड के एजेस थोड़ा थोड़ा अंदर डाल दीजिए ये जो प्लास्टिक को पकड़ के, और ऊपर से पूरा स्लोली स्लोली रोल कर लीजिए फटाफट। अच्छा, अब अगर साइड से आपको लग रहा है कि कुछ बाहर जैसा निकल रहा है तो आप उसे हाथों की मदद से थोड़ा शेप दे दीजिए साइड से, अगर आपको ऐसा लग रहा हो बहुत ज़्यादा कुछ निकल रहा है तो। अच्छा, आप चाहें तो पहले सारे इस तरीके से बना लीजिए, साइड पर रख दीजिए, फिर अंडे में डाल डाल के उसमें बटर क्रम में डालते जाइए, क्योंकि हाथ गीले हो जाएंगे तो आप बना नहीं पाएंगे ना बराबर से। मैंने सारे पहले एक साथ रोल कर लिए, उसके बाद अंडे में डाला, रोल करके डायरेक्टली ये जो ब्रेड क्रम में डालकर मैं अभी इसे बहुत अच्छे से इवनली तीनों को कोट कर लेती हूँ। आप चाहें तो सिंगल सिंगल भी करके डाल दीजिए, सिंगल बनाइए, अंडे में डालिए और इसमें ब्रेड क्रम में रोल कीजिए और साइड पे रखते जाइए। तो ये एक साथ मैंने किया तो ज़्यादा क्विकली हो जाता है ना। ये देखिए चार तीन चार एक साथ किया मैंने। यूजुअली पहले ब्रेड क्रम में डालते हैं और फिर अंडे में डालते हैं और उन्हें फ्राई करते हैं, बट मुझे वैसा पसंद नहीं है, ज़्यादा अंडे वाला बहुत हैवी लगता है मुझे। तो पहले मैंने अंडे में डाला, फिर ब्रेड क्रम में डाल के उसे मैंने साइड पर रखा। अच्छा, अब मैं यहाँ क्या कर रही हूँ पता है, अंडा कुछ ज़्यादा ही बच रहा है तो मैंने पहले ब्रेड क्रम में डाला, ये देख सकते हैं, फिर अंडे में डाला, फिर मैंने वापस से इसे ब्रेड क्रम से रोल कर लिया। इस तरीके से क्या होगा, मेरा जो अंडा है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ होगा और वेस्ट नहीं जाएगा, आप देख सकते हैं। तो लास्ट के दो मैंने इस तरीके से किए सो दैट मेरा अंडा वेस्ट ना जाए, और बाकी के वैसे किए मैंने जो जैसे स्टार्ट में आपको बताया। मैंने इन्हें फ्रिज में रख दिया था दो तीन घंटे के लिए। अब शाम के वक्त मैं इन्हें फ्राई कर रही हूँ। तो तेल डाला मैंने पतीली के अंदर और फास्ट पे अच्छा गरम कर लिया। गरम हो गया तो मीडियम आंच कर लिया। उसके बाद एक एक करके ये आप रोल्स इसमें डालते जाएंगे और बहुत हल्के हाथ से संभाल कर डालिएगा। थोड़ा सा लगे फिर से थोड़ा सा शेप देने की तो फिर से दे दीजिए, कोई बात नहीं। चलिए अब दो से तीन ही डालिएगा एट ए टाइम, एक साथ बहुत ज़्यादा मत डालिए और मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए इन्हें और बार बार मत चलाइए। अभी फ़िलहाल फ्यू सेकेंड्स के लिए ऐसे ही रहने दीजिए। जब थोड़े से पक जाएं फिर उन्हें उलट पलट करके उन्हें मीडियम आंच पर गोल्डन ब्राउन हो जाएं तो निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से बैचेस में फ्राई कर लीजिए। जब तक गोल्डन ब्राउन होंगे तब तक कीमा अंदर का पक चुका होगा, तो आपको उसका डर नहीं रहेगा कि ये पकेगा कि नहीं। चलिए ये मेरे हो चुके हैं तो मैं इन्हें निकाल कर नितार कर साइड पर रख देती हूँ। इसी तरीके से बाकी दो दो तीन तीन करके बैचेस में फ्राई कर लेती हूँ।
अगर आपको ये जो शाही रोल्स हैं इन्हें जो लपटने में थोड़ा डिफ़िकल्ट लग रहा हो तो आप हमारी दूसरी रेसिपी चेक कर सकते हैं, cheesy chicken fingers. वो थोड़ा आसान वे में हमने बताया है, मैं उसका रेसिपी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे देती हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। चलिए इसी तरीके से मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं बैचेस के अंदर और मैं निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख देती हूँ। ये शादियों वाले शाही chicken rolls आप चाहें तो शेज़वान चटनी के साथ सर्व कीजिए या कोतमीर पुदीने की चटनी के साथ सर्व कीजिए। वैसे कोतमीर पुदीने की चटनी की रेसिपी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है। आप चाहें तो इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हैं पंद्रह बीस दिन तक फ्रीज़र के अंदर और फिर जब आपकी मर्ज़ी करे पंद्रह बीस दिन के बीच में आप खा सकते हैं इसे फ्राई कर कर।
जब आप पूरा प्रोसीजर कर लेते हैं और उन्हें अंडे और बटर क्रम में, ब्रेड क्रम में उन्हें रोल कर कर रख देते हैं, आप एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। जब थोड़े से कड़क हो जाएंगे तो बाहर निकाल लीजिए।
और एक एक करके जिप लॉक बैग में डाल के जिप लगा के ऊपर फ्रीज़र में रख दीजिए। जब चाहे पंद्रह बीस दिन के अंदर आप निकाल कर आधे घंटे पहले निकाल लीजिएगा और उसके बाद फ्राई कीजिए। अच्छा, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि फूट रहे हैं तब तो थोड़े से अंडे में डाल डाल के रोल करके उन्हें फ्राई कीजिएगा। अगर आप मेरी रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन में, मुझे बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ना। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, ऐसा करने से मेरा हौसला बुलंद होता है और मैं आपके साथ और बढ़िया रेसिपी शेयर कर पाऊँगी। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़।